आज का इस वीडियो का टॉपिक है टेस्टिंग ऑफ Transformer oil. अब नॉर्मली आप सभी को पता है ट्रांसफार्मर के अंदर ऑयल होता है। वो जो ऑयल होता है उसका जो Dielectric strength है वो कितना है, यही पता करने के लिए आज हम ये Dielectric strength टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम उस ट्रांसफार्मर के अंदर का जो ऑयल है उसका एक सैंपल ले लेंगे। एक छोटे से बॉक्स के अंदर एक सैंपल ले लेंगे। इस बॉक्स के अंदर दो इलेक्ट्रोड को हम कनेक्ट करेंगे। अब ये जो इलेक्ट्रोड होता है, इस इलेक्ट्रोड का जो डायमीटर होगा वो 13 mm डायमीटर होना चाहिए। डायमीटर जो है दोनों इलेक्ट्रोड का 13 mm होना चाहिए। अब दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में जो गैप होगा वो गैप 4 mm का होना चाहिए, प्लस माइनस 0.02 mm हो सकता। अब जो इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड के ऊपर 40 mm का ऑयल रहना चाहिए और नीचे भी 40 mm का ऑयल रहना चाहिए। अब इस दोनों इलेक्ट्रोड को हम एक High voltage ट्रांसफार्मर से कनेक्ट करेंगे, जो ट्रांसफार्मर का voltage वेरी हो सकता, मतलब 1 केवी से लेकर 50 केवी तक वेरी हो सकता है वही ट्रांसफार्मर, या फिर ऐसा ट्रांसफार्मर जो 1 केवी से लेकर 50 से ज्यादा केवी तक वेरी हो सकता है, ऐसा ट्रांसफार्मर हमें चाहिए। ट्रांसफार्मर से कनेक्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो High voltage ट्रांसफार्मर है इसे ऑन करेंगे। ऑन करने पर क्या होगा, इसके आउटपुट मतलब सेकेंडरी से एक High voltage जनरेट होगा, लेकिन इन दोनों के अंदर से कोई करंट फ्लो नहीं होगा क्योंकि ऑयल का एक रेजिस्टेंस है। हम वही नोट डाउन करेंगे कि कितना voltage सप्लाई देने के बाद इसका जो ऑयल का जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस को ब्रेक करके इस ऑयल के अंदर से करंट फ्लो होता है, वही हम देखेंगे। अब जैसे ही इसके अंदर से करंट फ्लो होगा ना, हमें एक स्पार्क देखने को मिलेगा। अब कितना voltage सप्लाई देने के बाद हमें वो स्पार्क देखने को मिलता है, वही voltage को हम नोट डाउन करेंगे एंड वही इसका Breakdown voltage है। अब हम क्या करेंगे, इसे सप्लाई देंगे। अब 1 केवी से लेकर 50 केवी तक हम इस voltage को वेरी करेंगे और देखेंगे कितना voltage होने के बाद हमें इस ऑयल के अंदर से स्पार्क देखने को मिलता है। ठीक है, तो चलो देखते हैं। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिला, जैसे ही 36 केवी voltage अप्लाई हमने किया वैसे ही हमें एक स्पार्क देखने को मिल गया। लेकिन एज पर आईएसआई रूल क्या कहता है, 1 मिनट तक कोई भी Dielectric strength जैसे ही हम टेस्ट करेंगे तो क्या होगा, 1 मिनट तक उस ऑयल को 40 केवी voltage को झेलना पड़ेगा। 1 मिनट तक अगर वो 40 केवी voltage को झेल सकता है तो ही वो ऑयल अच्छा है। ये एज पर आईएसआई रूल है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे आप दबा दो, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाता ही रहता हूँ इस चैनल पर।